जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो मैं आपसे एक छोटा सा निवेदन करना चाहता हूं। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़ें, ताकि आपको हमेशा सही और सकारात्मक जानकारी मिलती रहे। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई तकलीफ चल रही है तो आप स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुल्क लागू है। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि शत्रु से सावधान और शत्रुता के बारे में बहुत यूनिक टॉपिक है जो आपको जानना आज के इस युग में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उनसे कैसे बच सकते हैं, शत्रुता हमारी हो नहीं, अगर कोई शत्रुता है तो उसे कैसे हम ख़त्म कर सकते हैं। ख़त्म करने से मेरा मतलब है कि शत्रुता को ख़त्म कर एक नया रिश्ता डेवलप कर सकते हैं, अच्छा पॉजिटिव, तो वो सभी चीज़ें इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात जो है, कोई भी शत्रुता शुरू होती है तो उसमें एक बहुत बड़ा दोष होता है आपके क्रोध का। देखिए, होता है गुस्सा आ जाता है, तेश में हम कुछ भी बोल देते हैं जो हमें नहीं बोलना चाहिए। और एक और बात है कि हमारा ऐसा व्यवहार भी नहीं है कि हम किसी व्यक्ति को इस तरह की बातें कहें। हम नॉर्मल जीवन में कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि किसी भी व्यक्ति को कुछ हम अहित या कुछ भी ऐसी बात कहें जिससे कि उसको बुरा लगे। पर होता यह है कि गुस्से में, तेश में हम कुछ अपशब्द निकल जाते हैं और उससे बात बहुत दूर तक बढ़ जाती है। तो इसका हल यही है कि अगर तेश में या किसी गुस्से में अगर हमने किसी व्यक्ति को कुछ कह दिया है, हमें ऐसा लगता है, क्योंकि बाद में हमें स्वयं को पछतावा भी होता है कि हमने ऐसा नहीं कहना चाहिए, तो उसकी माफ़ी मांगे। और माफ़ी मांगकर आप, माफ़ी मांगने से कोई छोटा बड़ा नहीं होता है। माफ़ी मांगना इस दुनिया का सबसे बड़ी कला होती है। तो माफ़ी मांगे कि मुझसे गलती हो गई, आप मुझे माफ़ कर दे, अन्यथा आगे से मैं नहीं करूँगा, और बात ख़त्म करके हम आगे बढ़ा सकते हैं। ये सबसे आसान तरीका है, क्योंकि शुरुआत छोटे से ही होती है। कोई भी शत्रुता जो होती है वो छोटे से होती है। तो पहली बात याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट है कि दूसरे लोगों की बातों में उनकी स्क्रिप्ट, मतलब उनकी स्क्रिप्ट से कहने की उनके द्वारा बनाई गई बातें किसी अन्य के द्वारा, अन्य के व्यक्ति के आपको कहना, दूसरे व्यक्ति की चुगली लगाना, अपने शब्द मिलाकर आपको बात प्रेषित करना, मतलब इनका है पर आपको बीच में घसीटना, तो इससे भी शत्रुता क्रिएट होती है। इसलिए कभी भी कोई भी गफलत में न रहे। जिस भी व्यक्ति के साथ जो जो चाहिए वो आमने सामने क्लियर करें, ताकि आपको दूध का दूध और पानी का पानी पता रहे। अन्यथा आप तो कुछ अलग वे में समझ रहे थे, रियलिटी और कुछ थी, और बेमुश्किल में हम शत्रुता खड़ी कर दी। ये भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो दूसरा पॉइंट ऑफ ये रखना। तीसरा ये रखना कि चाहे कितना भी बड़ा मुद्दा हो, आप सुलह बहुत प्राथमिकता दे, सुलह कर लें। बातचीत करने से ही बात सामने आती है और बात का हल निकलता है। तो यही एक राय है। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें। ओम।